मैं हूँ लता एंड मेकप टिप्स व्लॉगर में आप सभी का स्वागत है I hope you all are good and मैं भी अच्छी हूँ तो आज आप सभी सोच रहे होंगे कि मेरी आखो को क्या हो गया है तो मेरी आखो को कुछ नहीं हुआ है अभी मैंने इसी का review अपनी वीडियो में दिखाया है तो यह मैंने अभी आज white color का liner अप्लाय करा है अपनी lower lashes में तो अगर यह काजल है वैसे जो मैंने अभी अप्लाय करा है अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो please share me, subscribe me, like me बाकी मैंने अपनी वीडियो में explain किया है कि white काजल क्यों लगाया जाता है किस लिए लगाया जाता है और यह white काजल के benefits क्या है जो कि हम अपनी eyes पे लगाया तो अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो please subscribe कर देना thank you so much, bye मेरे पास यह white color का काजल है NY का, NY का काजल है आपको पता है white color का काजल हम क्यों use करते हैं तो basically white color का काजल हम इसलिए use करते हैं क्योंकि इससे हमारी जो eyes हैं वो थोड़ी सी बड़ी दिखाई देती हैं जिनकी छोटी small eyes होती है वो लोग इस काजल को लगाते हैं इससे थोड़ा सा क्या होता है eyes pop up होती है means बाहर थोड़ा सा reflection अच्छा आता है eyes का है थोड़ा सा उठके आती है eyes तो ये white काजल इसलिए लगाया जाता है ये जो मेरे पास white काजल है ये ny bake का काजल है ये मैंने purple side से मंगाया था तो ये मैं अपनी eyes में आपको लगा के दिखा देती हूँ कैसा लगता है इसे लगाने के बाद इसके नीचे आप एक layer black काजल की भी लगा सकते हैं पतला सा जो नीचे से एक layer आती है और इसको lower lashes lower line पे अपने fill कर सकते हैं आप चाहो तो white काजल का जो प्रियोग है वो आप इसके उपर भी कर सकते हैं जिससे की थोड़ा बहुत आपके eyebrows की जो bones हैं उसमें highlighting हो जाएं इसका swatches मैं आपको दिखा देती हूँ इसका swatch मैंने अपनी इस वीडियो में दिखा दिया है और यह smudge proof है 4-5 hours आपकी eyes में easily रहेगा और फैलता नहीं है लगाने के बाद और यह मैंने पॉपल साइट से लिया है आराउन में कुछ 60-70 रुपीज का पड़ा था अभी मुझे याद नहीं है क्योंकि यह कुछ टाइम पहले लिया था और पॉपल में हमेशा सेल चलती रहती है तो वाइट कलर का काजल है आप ले सकते हैं वेरी रीजनेवल प्राइज है और इसकी बेनिफिट्स मैंने आपको बता दिये हैं अपनी इस वीडियो में की आइस को बड़ा दिखाने के लिए या पॉप अप करने के लिए वाइट काजल का उपयोग किया जाता है बाकी अगर आपको मेरी ये वीडिय पसंद आई हो या फिर मेरी इस वीडियो से आपको कुछ भी नॉलेज मिला हो तो प्लीज शेयर मी सब्सक्राइब मी लाइक मी फिर मुलते हैं बाई